आज बहुत ही महत्वपूर्ण विशे पर बात करूंगा मैं क्योंकि आलमोस्ट पैटल फॉल पर ही से ही सबसे अच्छी महनत शुरू हो जाती है हमारी क्योंकि सेब तो लग चुके है अब लो हाइट में मीडल में अभी वक्त है क्योंकि कोईरी बहुत आती है पिंग के हम पैटल फॉल पर क्या-क्या सप्रे कर सकते हैं बिल्कुल सांच्टा जी बहुत अच्छी क्रॉप है बहुत ही जादा रतनेगी जी अब और जिनल पीजार मेरे हिसाब से अब हीमाचल में खतम है अब डुप्लिकेट ही मिल रहा है जो भी मिल रहा है मुझे लगता कि अब शुरू कर देना जी हमें आज का जो परपस है जैसे कि आप सभी को कि अब लो हाइट में मैक्सिमम पैटल फॉल हो चुका है तो अब कंफ्यूजन पैदा हो जाता है कि बहुत क्या डाले क्या ना डाले कौन सी चीज क्या काम करेगी तो मैं अपने एक्सपिरियंस शेयर करूँगा मैं कोई ऐसी बात नहीं करूँगा कि किस से क्या होता है क्या अपने अपनी कंपनी से अपने प्रोडक्ट है सबके तो एक चीज का दियान रखना जब पत्ता आना शुरू होता है आपके प्लांट में तब से लेकर आपके 65 से 70 दिन तक कोई भी फंगस एंटर नहीं करती है आपके लीव्स में तो इसी बीच आपको कोई भी फंगे साइल्ट सप्रे करने की जुरूत नहीं है मेरे से सिर्फ एक चीज के लिए आपको पत्तो में सुप्रे करने पड़ती ए मेरे साइब से उध ही 걸로 और का जो चोटनार क होता है जो या श्रीज रिओ स्ध की ड्रॉपिंग की शिकाइत या इसके लिए बड़ाई ढली जाती है इस चूल में में we systematic contact fungicide के अभी कोई दूरत नहीं है कुछ लोगों के confusion होगा के contact or systematic क्या होती है contact fungicide सब्सक्राइब भाशा में आपको समझाएं जो dythene होती है वह contact fungicide होती है और जो 22 होती है systematik होती है जब भी आप दूआइदे उसके उपर लिखा होता है systematic और दोनों दुआया मिक्स करके पड़ती हैं मगर अभी नहीं पड़ती है क्योंकि अभी आप जितना ज्यादा सप्रेज करेंगे इतनी जादी रस्टेव हो गया रस्टिंग आईगी आपकी जादे से जादा तो खास तो पर अभी आप फिलाल पौडर फॉर्म से बच सकते सप्र से और आपको हर सप्रे में स्टिकर डालने की ज़रूआते हैं कोशिश हो तो आप सिलिकॉन बेस्ट जो भी स्टिकर श्टिकर शेमिलेटर आते हैं आप उसका यूज कर सकते हैं तो तो फिर बात आती है कि अब इस स्टेज पर आप क्या सप्रे करें माइकलो बुटालीन जो की होल्टी कल्चर वाले बून करके देते हैं नागार जोना का इंडेक्स के नाम से आता है और सुमी टोमो का बुदी कुछ ऐसा नाम है उस नाम से आता है आई थिंक तो आपको माइकलो बुटालीन डालना है पैटल फॉल पे क्योंकि एक सस्ती सप्रेवी है यह और इसके साथ-साथ क्या महत्वपूर्ण है और करने के लिए साइज इंप्रूमेंट के लिए या कुछ और करने के लिए तो पैटल फॉल से लेकर आपके वॉलनेट स्टेज तक द्यान से सुनना पैटल फॉल से लेकर वॉलनेट स्टेज तक आपके फूर्ट के सेल्ज की ड्विजन होता है और अक्रोट के दाने से लेकर आपके आगे तिल हर्वेस तक सेल्ज की ड्वलमेंट होती है यह सेल्ज क्या होता है हर फूर्ट में आपने अगर अभी तो नहीं दिखे गापको ग्रीन-ग्रीन से स्पॉर्ट होते हैं हर human body में भी cells होते हैं तो वो cells का division बहुत महत्वपूर्ण है और वो कौन सी चीज़ करती है maximum जिन लोगों ने PGR डाला है PGR आपके प्रॉमेलीन परलान जो भी डाला है आप लोगों ने उसमें 6BA होता है वैसे तो special cell division के लिए फौरण में 6BA मेकसल आता है एक फाइन एक्रोकेमिकल का प्रॉमेलीन परलान जाता है क्योंकि उसे बहुत अच्छा cell division होता है तो अब चलो वो फैसलिटे हमारे पार नहीं है जिन्होंने प्रॉमलीन परलान डाला उन्हें भी 6BA है वो भी काफी अच्छा cell division करता है इसके सासा जो हमारे पास हैवी लेबल है हमारे इंडिया में क्य कैलिशियम साइज नहीं रोकता बलकि Size बढ़ने में मदद करता है, Cells की bonding को जोड़ के रखता है साथ के साथ सेल डूइजन में मदद करेंगा आपके केल्चियम और जिसके खास तोर पर डॉपिंग की शिकाइट आती है सन बर्न की शिकाइट आती है उसके लिए भी केल्चियम बहुत ही जरूरी है तो मगर एक महत्वपून बात इसमें समझने वाली है कि केल्चियम वर्किंग कैसे करता है केल्चियम आपके बोरोन के साथ वर्क करता है ऐसा नहीं कि सिंगल नहीं करता है सिंगल करता है मगर सिंगल वो बड़े स्लोली काम करता है जब उसके साथ बोरोन डाला जाएगा तो वो उसमें एक अच्छे कॉंबिनेशन में धिया गया हर चीज और कॉंपो का कैल्प प्रीमियम और एक और प्रोड़क्ट है है उनका कैल मैक्स कुछ ऐसा है उसमें भी कैल्चियम बोरॉन और मेगनेशियम है वह भी बहुत अच्छा प्रोड़क्ट है चलो वह कैटेगरी में मैं नहीं बांटू का कौन सा आपके पास जो जल्दी और इसली मिले वोर जरूर डालना और जब कैलशियम डालना विद्द बोरॉन डालना कू़कि अभी काप अभी से कैल्चियम की सपरे शुरू करनी है फिर एक बात आएगी किस डोज में अगर तो आप सिंगल डाल रहे है कोई भी कैल्चियम तो आपको तीस या चालिस ग्राम से शुरू करना है और हर सप्रे में कैल्शियम कोई डालना है आपने और कोशिश हो उसके साथ बोरॉन डाले अगर कोई ऐसा प्रोड़क्ट आपको मिलता है जिसमें दोनों चीजे हो कैल्शियम प्लस बोरॉन तो वो जादा अच्छा है और डी बनी ब मैक्सिमम हमारे ड्रम 220-30-40 लिटर रख होते हैं कई ड्रम तो हमने तो पहले तो यह अडेंटिफाई करना है कि जो आप पानी मिला रहे हैं उसका वोल्यूम सिर्फ 200 लिटर हो एक मार्क करके ना निशान लगा दो हमेशा पानी कभी जादा नहीं डालना और जो पानी में डाला जाता है